तो हेलो गाइस, क्या हाल चाल, बढ़िया सब। तो गाइस मेरा नाम है अनमोल और आप देख रहे हैं आपका अपना चैनल techno with gaming. तो भाई आज हम बात करने वाले हैं जी टी ए फाइव के बारे में। तो गाइस जैसे कि भाई जी टी ए फाइव में होता यह है कि अगर हम जी टी ए फाइव की मेन डायरेक्टरी में अगर कोई मॉड्स वगैरह इंस्टॉल करते हैं तो भाई जी टी ए फाइव में हमारा वो सॉरी जी टी ए online में हमारा अकाउंट बैन हो जाता है। बट गाइस आज मैं इसके ऊपर ही बात करने वाला हूँ कि हम जी टी ए फाइव में मॉड्स भी यूज़ कर लें और हमारा अकाउंट भी बैन ना हो, ठीक है। तो गाइस ये क्या पॉसिबल है? तो हाँ भाई पॉसिबल है। मैं आपको कुछ बातें बताने वाला हूँ जिसको आप ध्यान में रखते हुए, अगर ध्यान रखते हैं उस बातों का, तो भाई आपका अकाउंट कभी भी बैन नहीं होगा और आप G T A five story mode में भाई ईजिली मॉडिंग भी कर सकते हैं, ठीक है। कुछ भी मॉडिंग कर सकते हैं आप, L S P D R mod install कर सकते हैं, कार्स इंस्टॉल कर सकते हैं और भी सारी फाइल्स होती हैं स्क्रिप्ट वगैरह की, ठीक है, वो सब आप इंस्टॉल कर सकते हैं। बहुत ही ईजी है उसे इंस्टॉल करना। और तो भाई अब चलते हैं वीडियो की तरफ, मैं आपको बताता हूँ, ठीक है। आप जी टी ए फाइव में मॉड्स भी यूज़ करें और आपका अकाउंट भी बैन ना हो, तो वो कैसे पॉसिबल है। तो गाइस उसके लिए हमें करना क्या है सिंपली, अभी गाइस होता क्या है, हम जी टी ए फाइव में भाई होता यह है कि भाई हम कोई ट्रेनर वगैरह डालते हैं, ठीक है, और उसके ट्रेनर को रन करने के लिए भाई सबसे मेन होता है स्क्रिप्ट हुक we, ठीक है। तो गाइस ये सारे लोगों को पता ही होगा कि भाई बिन के फोल्डर के अंदर ये दो फाइलें हमें जी टी ए फाइव की मेन डायरेक्टरी में डालनी होती है, ठीक है। Script script hook V dot D L L and input dot D L L की फाइल। तो गाइस जब भी आप अपना G T A five online को जब भी प्ले करें तो गाइस उससे पहले जो आपने ये दो फाइलें इसमें डाल रखी हैं, तो गाइस ये आप वहाँ से कट पेस्ट करके कहीं और पेस्ट कर देना, ठीक है। इससे होगा क्या कि जी टी ए फाइव जब आप ऑनलाइन प्ले करेंगे तो गाइस रॉकस्टार आपका जो गेम की फाइल्स हैं वो डिटेक्ट करेगा, बट गाइस जब उन्हें मॉडिंग की कोई फाइल्स नज़र नहीं आएंगी ना उसमें, तो गाइस आपका अकाउंट बैन नहीं होगा। अब जब गाइस अगर आप ये दोनों फाइल को यूज़ करते हुए जी टी ए online में प्ले करते हो तो गाइस आपको जी टी ए online में अकाउंट होने का अकाउंट बैन होने के चांसेस बहुत ज़्यादा हैं, ठीक है। और गाइस दूसरी चीज़ ये है कि गाइस अभी होता क्या है, अभी गाइस जैसा कि आप सबको पता ही होगा कि भाई स्क्रिप्ट्स के फोल्डर में जो भी फाइल्स रन करती है वो script script hook V dot net के ज़रिए से रन करती है। तो गाइस इसकी फाइलें जो भी आप इसमें डालो तो गाइस वो सारी फाइलें आप ध्यान से एक एक करके सारी फाइलें हो या तो वो डिलीट कर दो या फिर आप उन्हें कॉपी पेस्ट करके कहीं कट पेस्ट करके कहीं और डाल देना, ठीक है, जब आप G T A online play करने जाओ तब। और गाइस दूसरी और गाइस तीसरा पॉइंट ये है कि भाई जैसा कि अभी हम यहाँ पे क्या होता है, हमें कार्स वगैरह ऐड करनी होती है, तो गाइस हम सिंपली क्या करते हैं भाई यहाँ पे जी टी ए में जी टी ए फाइव की मेन डायरेक्टरी में मॉड्स का फोल्डर बनाते हैं, ठीक है। तो गाइस आपको कुछ नहीं करना, आपको वो मॉड्स के फोल्डर को रीनेम कर देना है। आप उसमें मॉड्स के फोल्डर में कुछ भी रीनेम कर सकते हैं, जैसे मॉड्स फाइव सिक्स ऐसा कुछ भी रीनेम कर दो, जिससे कि क्या होगा कि गाइस जब भी हम G T A five online play करेंगे तो जी टी ए फाइव का जो मॉड्स वाली फाइलें हैं वो उसमें रन नहीं कर पाएंगी, ठीक है।
और गाइस तीसरी चीज़ ये है कि जब भी हम वो सॉरी गाइस चौथा पॉइंट ये है कि भाई जी टी ए फाइव में जब हम स्क्रिप्ट्स का फोल्डर बनाते हैं तो गाइस आपको उसको भी रीनेम कर देना है, जिससे कि होगा क्या कि हमारी कोई भी स्क्रिप्ट जी टी ए में जी टी ए फाइव में रन नहीं होगी, तो उस वजह से भाई जी टी ए online में हमारा जी अकाउंट बैन नहीं होगा। और गाइस फिफ्थ और लास्ट सबसे इम्पोर्टेंट ये है कि भाई होता ये है कि भाई हम ओपन आई वी का यूज़ करते हैं, ठीक है, जी टी ए फाइव में मॉडिंग करने के लिए। तो गाइस अब जी टी ए फाइव में मॉडिंग करने के लिए ओपन आई वी का भी अपना कुछ टर्म्स एंड कंडीशन है, जैसे कि गाइस उसकी भी हमें कुछ फाइलें इंस्टॉल करनी होती हैं। तो गाइस वो फाइल्स ये होती हैं ए एस आई मैनेजर, ठीक है। तो ये सारी फाइलें आप यहाँ से वन क्लिक में इंस्टॉल कर सकते हो और गाइस वन क्लिक में आप इसे अनइंस्टॉल कर सकते हो। तो गाइस जब भी आप जी टी ए फाइव में मॉडिंग करते हो तो आपने अगर इस फाइल को इंस्टॉल कर रखा है तो आप G T A online play करने से पहले एक बार ये सारी फाइलें यहाँ से अनइंस्टॉल कर दें। तो गाइस अभी मेरी यहाँ पे कोई भी फाइल मैंने इंस्टॉल नहीं कर रखी है, क्योंकि because guys मैंने अभी इसमें कोई भी मोड्स इंस्टॉल नहीं करा है, ठीक है। जो मोड्स मैंने यूज़ करे थे वो मैंने सारे डिलीट कर दिए हैं गाइस इसमें से। और उसके बाद मैंने G T A five online आज प्ले भी करा था एक से दो घंटे और मेरे को कोई इशू नहीं आया। तो गाइस इस इसलिए मैं इस टॉपिक पे वीडियो बना रहा हूँ। और गाइस हाँ एक चीज़ और, आप आप जब भी यहाँ पे एडिट मोड ऑन करते हो ना तो आपको भाई G T A open I V भाई आपको वार्निंग दे देता है कि आपका जी टी ए online में अकाउंट बैन हो सकता है, ठीक है। तो गाइस इसीलिए यहाँ पे बताता है कि ए एस आई मैनेजर आपको लोड करने होंगे। तो गाइस यहाँ से आप simply A S I manager को अनइंस्टॉल कर देना जब भी आप G T A online play करने जाते हो। तो इससे होगा कि आपका गेम की फाइल्स ख़राब नहीं होंगी, ठीक है, और आपका अकाउंट अकाउंट बैन नहीं होगा, कोई सीन नहीं होगा भाई। तो बस गाइस यही था आज की वीडियो में। गाइस वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करना और चैनल पर नया है तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर प्रेस कर देना। भाई लोग यार हम वन के सब्सक्राइबर के बहुत ज़्यादा करीब हैं यार, भाई जल्दी से वन के सब्सक्राइबर करा दो यार। और भाई आप वीडियो को लाइक नहीं करते हो यार, बिना लाइक करे चले जाते हो यार। आपका एक लाइक पता है मेरे लिए कितना मोटिवेट होता है भाई अगली वीडियो बनाने के लिए। तो भाई जिन जिन ने लाइक नहीं करा है फटाफट से जाके लाइक ठोक दो। तो गाइस मैं मिलता हूँ आपको अगली नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।